बच्चों, आज हम कक्षा 9वीं के अध्याय 3 की निर्देशांक ज्यामिति के अंतर्गत कार्तीय पद्धति के बारे में जानेंगे। चूँकि हमने पूर्व की कक्षाओं में संख्या रेखा के बारे में पढ़ा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये संख्या रेखा हमें दिखाई दे रही है। यहाँ हम इस तरफ देख रहे हैं तो धनात्मक दिशा दिखाई दे रही और इधर ऋणात्मक दिशा अंकित दिखाई दे रही। यहाँ पे जो शून्य है यह हमारा मूल बिंदु के नाम से जाना जाता है, तो इसे हम कहते हैं मूल बिंदु। अब यदि इस संख्या रेखा को हम एक्स एक्स डैश से नामांकित कर दें तो यह संख्या रेखा इस प्रकार से हमारी अक्ष के रूप में बन जाएगी और इसे हम एक्स अक्ष कहेंगे। इसे हम एक्स अक्ष के नाम से जानेंगे। इसी प्रकार से हम यदि इस क्षैतिज संख्या रेखा को न लेते हुए ऊर्ध्वाधर संख्या रेखा ले लें तो इस प्रकार से हम यहाँ पे वाई वाई डैश से इसे नामांकित करेंगे और यहाँ पे भी मूल बिंदु हमें प्राप्त हो जाता है और इसे हम ऊर्ध्वाधर वाई वाई डैश रेखा के नाम से जानेंगे। इसे हम वाई अक्ष कह सकते हैं। अब हम इन दोनों अक्षों को एक दूसरे पर इस प्रकार से निरूपित करते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पे यह एक्स एक्स डैश एक्स अक्ष और यहाँ पे वाई वाई डैश अक्ष हमें दिखाई दे रही है और ये एक बिंदु पर क्रॉस होती है जिसको हम मूल बिंदु कह रहे हैं। इसको हम शून्य से नामांकित कर रहे हैं या इसे हम कह सकते हैं कि जो मूल बिंदु के निर्देशांक हैं वह शून्य शून्य हैं, तो हम मूल बिंदु के निर्देशांक शून्य शून्य कह सकते हैं। तो दोनों अक्ष एक दूसरे को जहाँ प्रतिच्छेद कर रही हैं उस बिंदु को हम मूल बिंदु के नाम से जान रहे हैं और उस बिंदु के निर्देशांक शून्य शून्य से हम परिभाषित कर रहे हैं। तो ये प्रश्न परीक्षा में बहुत पूछा जाता है, ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स बताइए या मूल बिंदु के निर्देशांक बताइए, तो यहाँ पे जीरो जीरो या शून्य शून्य इसके निर्देशांक होंगे। चलिए अब हम किसी बिंदु की स्थिति का निर्धारण करते हैं। मान लेते हैं कि कोई बिंदु यहाँ पर स्थित है, इसे हमें निर्धारित करना है कि इस बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि इस बिंदु की स्थिति y अक्ष से और x अक्ष से इस बिंदु की स्थिति क्या है, तो हम यदि देखें तो यहाँ पे x अक्ष पे हमें चार गिनना पड़ रहा है और यहाँ पे y अक्ष पर हमें तीन गिनना पड़ रहा है। तो इस प्रकार से यह हमारा निर्देशांक प्राप्त हो गया चार तीन, चार तीन मिल गया। अब आप देखिए कि यहाँ पे जो चार है वह y अक्ष से दूर स्थित है और तीन x अक्ष से दूरी पर स्थित है। तो यहाँ पे हम परिभाषित कर सकते हैं कि X का मान अर्थात x को हम यहाँ पे भुज कहेंगे और इसे हम परिभाषित करेंगे कि y अक्ष से दूरी पर स्थित बिंदु को हम भुज कहते हैं और x अक्ष से दूरी पर स्थित बिंदु को हम कोटि कहते हैं। तो यहाँ पे हमने कोटि से परिभाषित कर दिया, y कोटि कहलाएगी और x हमारा भुज कहलाएगा। तो इस प्रकार से आप भुज और कोटि को परिभाषित कर सकते हैं। तो हमें निर्देशांक मिल गया चार तीन। तो इस प्रकार से हम निर्देशांक को निर्देशित कर सकते हैं। किसी भी तल पर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चार चतुर्थांश प्राप्त हो जाते हैं। जब इस तल को हम चार भागों में बांट देते हैं तो ये प्रथम चतुर्थांश के नाम से जाना जाता है और ये हमारा द्वितीय चतुर्थांश के नाम से जाना जाता है और ये तृतीय चतुर्थांश, इसी प्रकार से इसे हम चतुर्थ चतुर्थांश कहेंगे। अब देख रहे हैं बच्चों, हम यहाँ पे इस चतुर्थांश के चिन्हों को हम निर्देशित करते हैं, निरूपित करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे सबसे पहले एक्स अक्ष के निर्देशांक को पढ़ा जाता है, ठीक, और इसी प्रकार से दूसरे नंबर पे इस वाई अक्ष के निर्देशांक को पढ़ा जाता है। तो भुज और कोटि को इस प्रकार से हम पढ़ेंगे। तो इसके निर्देशांक किस चिन्ह से बने हैं देख रहे हैं हम, यहाँ पे चार धनात्मक है और तीन धनात्मक है। तो इस प्रकार से एक्स का मान यहाँ पे धनात्मक और वाई का मान भी धनात्मक होगा। इसको इस तरीके से हम देख सकते हैं कि ये एक्स अक्ष है तो यहाँ पे धनात्मक मान है और इसी प्रकार से यहाँ पे वाई अक्ष है तो इसके भी हमारे धनात्मक मान ही हैं। अब यदि हम द्वितीय चतुर्थांश के चिन्हों को देखें तो यहाँ पे एक्स अक्ष को पहले पढ़ेंगे तो यहाँ पे एक्स अक्ष के निर्देशांक ऋणात्मक हैं और यहाँ पे वाई अक्ष के जो मान है वह धनात्मक है, तो इसके निर्देशांक ऋण और धन के रूप में हमें प्राप्त होते हैं। मान लेते हैं कि यहाँ पे एक उदाहरण ले लें, तो इस उदाहरण को हम देख रहे हैं, यह बिंदु है, इसके निर्देशांक हम पढ़ें तो यहाँ पे ऋण तीन और ऊपर की ओर दो है, तो ऋण तीन दो इसको पढ़ा जाएगा। तो इसके निर्देशांक के चिन्ह होंगे ऋण और धन। इसी प्रकार से तृतीय चतुर्थांश में यदि कोई बिंदु यहाँ पे इस बिंदु के निर्देशांक को पढ़ें तो यहाँ एक्स अक्ष के पहले पढ़ेंगे तो ऋण चार होगा और वाई अक्ष के पढ़ेंगे तो ऋण दो होगा। तो यहाँ देख रहे हैं हम कि इसके निर्देशांक इस बिंदु के ऋण चार दो हैं। तो बच्चों यहाँ पे जो तृतीय चतुर्थांश के निर्देशांक होंगे दोनों निर्देशांक यहाँ पे ऋण ऋण होंगे। इसी प्रकार से चौथे चतुर्थांश में हम देख रहे हैं कि इसके निर्देशांक यहाँ पे एक्स अक्ष में धनात्मक है और वाई अक्ष में ऋणात्मक है, तो इसके निर्देशांक के चिन्ह धन और ऋण होंगे। तो इसे हमें याद करने की आवश्यकता नहीं है। हम चतुर्थांश को की विपरीत दिशा में गिनते हैं। चतुर्थांश यहाँ पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, तो घड़ी की विपरीत दिशा में हमें चतुर्थांश को पढ़ना है और उनके चिन्हों को इस प्रकार से निर्देशित करना है। तो बच्चों इस प्रकार से हमने यहाँ पे चतुर्थांश को जाना और यहाँ पे हमने अक्षों को समझा, मूल बिंदु के निर्देशांक ज्ञात किए। आप सभी को समझ में आया होगा।
इसी प्रकार के वीडियो को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।